इद पर नहीं सलमान खान दिवाली पर करेंगे सबसे बड़ा धमाकाजी है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि इस बात की चर्चाएं अभी शे शुरू हो चुकी है कि भाई जान सलमान खान के फिल्म राधे इद पर तो रिलीज नहीं हो रही है और शायद हो सकता है सलमान खान ईद पर नहीं बलकि दिवाली पर दस्तक दें जानकारी के लिए बताना चाहेंगे लोगडाउन के वज़े से सलमान खान के फिल्म राधे की बाकी बची शूटिंग रोग दी गई थी इसका नेतिज़ा ये हुआ कि अब भाईया सलमान खान के फिल्म राधे इद 2020 पर नहीं रिलीज हो पाईगी लेकर हो सकता है इद के बजाए सलमान खान दिवाली पर दस्तक दें इस पर पॉलिविट के जाने माने ट्रेड एनिस तरना अर्दश का वी रेक्शन आया है अभी हाली में टाइम सोब इंडिया की रिपोर्ट के मताबिक ट्रेड एनिस्ट तरना अर्दश ने बताया क्योंकि इद पर फिल्मों को रिलीज नहीं हो सकेंगी इसलिए अगला फैस्टिव सीजन दिवाली और क्रिस्मस होगा रादे के बारे में अभी भी कुछ कहना बहुत जल्दबाजी होगी सब कुछ आप परतियाशित है लेकिन एक चीज़ जो मैं कह सकता हूँ वो ये है कि बड़ी फिल्मे अब फैस्टिवल को टार्गेट करेंगी तनर आदर्श ने अपनी बादचीत को आगे बढ़ाते हुए बताया अभी तो बस वेट और वाउस सिचुएशन है कुछ सवालों का जबाब किसी के पास नहीं है और अभी ये कहना गलत होगा कि सल्मान खान ईद पर नहीं बलकि दिवाली पर दस्तक देंगे इसी के साथी बाईजन सल्मान खान की बात करें तो उनकी फिल्म रादे काफी माइनु में खास होगी क्योंकि ये फिल्म साल 2016 की आई कोरियन फिल्म आउट लोस का हिंदी रिमेक है जिस फिल्म के रिमेक में सल्मान खान के साथ दिशा पाटनी जैकी शुरूब रंदी फुड़ा जिससे बड़े कलाकार हमें फिल्म में देखने को मिलेंगी रंदी फुड़ा और सल्मान खान की जोड़ी हमने कई साथ में देखी है लेकिन खबरों की माने तो राधे फिल्म में सल्मान खान के साथ खलनाए के तोर पर रदी फुड़ा नजर आने वाले हैं बहुती खूपसरोत बहुती उम्दा ये फिल्म साबित होने वाली है जिस फिल्म का निर्देशन परभु देवा कर रहे थ सल्मान खान अभी हाली में गरीबों को राशन बाटते हुई भी नजर आये थे और उनका ये वीडियो सोचल मीडिया पर काफी ज़्यदा वाइरल हुआ था लेकिन ऐसे मैं सल्मान खान के फिल्म राधे को लेकर इस समय सबसे बड़ी खबर यह आ रही है कि शाय सल्मान खा रहना कुछ जल्दबाजी होगा लेकिन इस पर आप अपनी राय दीजिए और आप सल्मान खान के फिल्म राधे का कितनी वे सब्री से इंतियार करने कोमेट कर अपना सुझाओ चरूर दीजिए